नगर निगम के टेक्स विभाग में बीते दिनों लगी आग सौट सरकी से नहीं बलकि साजिसन लगाई गई थी एक संधिन की हरकर सीसी टीवी में कैद हुई है सीओ कोतवाली संधिन यूग की पहचान करने में जुटे हैं इस घटना के पटा छेप के लिए सीओ कोतवाली ने नगर निगम के टेक्स विभाग में पहुँचकर करमचारियों से पूस्ता सुरू कर दी है CEO कोतवाली अशो कुमार पांडे ने नगर निगम के अधिकारियों और करमचारियों को आग लगाने वाले युवक की CCTV फूटेज की तस्वीर दिखाई निगम के किसी करमचारी से संधिंग की पहचान नहीं हो सकी है CEO कोतवाली ने बताया कि CCTV फूटेज मिल गया है और आरोपी भी जल्द ही पकड़ा जाएगा इस आख से टेक्स विभाग में रखी लगभग 900 फाइले जलकर राख हो गई थी फूटेज में संधिंग युवक बोतल में कोई जोलन शील परदात लिये हुवा दिख रहा है और उसी जोलन शील परदात को फाइलों पर फेक कर आग लगा रहा है जब फाइले जलने लगती हैं तो संधिंग युवक सीर्यू के रास्ते बाहर निकलता दिखाई दे रहा है क्या है पूरा मामला हम आपको बताते हैं 25 फरवरी को सुबह 9 बजे के आसपास नगर निगम के इन टेक्स विभाग में आग लग गई थी करमचारियों ने कारयलय में माँचूद अगनी शमन यंत्रस आाग को काबू में करने की कोशिश की लेकिन आग काबू से बहर होती रही फिर किसी ने फाय ब्रेगेट को बुलाए तब जाकर किसी तरह से आग पर काबू पाया गया जब आग लगने के कारोनों के बारे पूछा गया तो निगम में मौझूद अपसरों ने सौट सर्कित का हवाला दिया था इस बीच वहां मौझूद किसी पारसद ने इसे साजिस बताया था इसके बाद नगर आयूत राजिश कुमार त्यागी ने जान समीती का गठन करने के साथ ही F.I.R. भी दर्ज कराया था करने धारन अधिकारी रविश कुमार ने बताया कि आग लगने से काफी नुकसान दस्तावेजो का हुआ है क्योंकि हमारे जितने फाइले हैं सब हमारी कम्प्यूटर में है और कोई अगर किसी का विवाद भी किसी पाइल से हो तो जब विवाद सुना जाता है तो उसको दोरोपच को बुलाया जाता है और उसे उसके साथ चमा के जाते है कि अधिकारी कर्णियों से पूरा बड़ा सा फोटो है आपको अभी विवन हो जाएगा और वहां पर पहचान कराया है बट किसी ने वहां पर पहचाने कोशिस नहीं थी और उस पर मैंने पुरुस्तार गुषित कर दिया मैं अपने पास सी जो ही उसको पहचान रहेगा उस कि इसको और पहचान हो गया तो जल्दी इसका हम खुला सकता है गरीब